तो दोस्तों मैं हूं सोमनाथ और आप सबका स्वागत करता हूं मेरा चैनल Garden World SD में। दोस्तों आप भी अगर अपने garden में dahlia के प्लांट से इतने ही बड़े साइज का अगर फूल लेना चाहते हैं तो क्या क्या आप इसके लिए करेंगे वो सब बताऊंगा मैं आपको इस video में। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए video को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप में से कोई भी मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाइए Subscribe कर लीजिए और पास में आए बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे दिए हुए हर एक video को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इससे पहले भी मैंने dahlia के ऊपर और भी कई सारे अपडेट आप लोगों के साथ शेयर किया था कि आप किस तरह से dahlia के प्लांट का ख्याल रखेंगे। तो दोस्तों उस तरह से अगर आप लोगों ने ख्याल रखा होगा तो इस वक्त आपके dahlia के प्लांट पे इतने ही बड़े आकार का फूल आपको मिला होगा। तो दोस्तों ये फूल इतना बड़ा है कि मेरे हाथ से भी ज़्यादा बड़ा इसका साइज़ है, आप देखकर समझ ही सकते हैं। मैं आपको स्केल से नाप कर भी दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं अगर स्केल से नापूंगा तो आप देखिए दोस्तों ये लगभग आठ इंच की बराबर ये फूल आया है। तो दोस्तों इसका डायमीटर आठ इंच है, तो आप समझ ही सकते हैं ये कितना बड़े आकार का फूल है। लेकिन दोस्तों मैं इससे एक फूल नहीं लिया हूँ, मैं और भी कई सारे कलियां भी इससे लिया है। तो सोचिए अगर मैं इससे सिर्फ एक ही फूल लेता तो इसका आकार कितना बड़ा होता। और उसी के साथ देखिए दोस्तों ये अभी पूरा खिला नहीं है, खिलना अभी पूरा बाकी है, ये बस आधा ही खिला है। तो इसका साइज देखिए आधा में ही कितने बड़े आकार का ये आया है। तो दोस्तों आप किस तरह से ख्याल रखेंगे मैं आपको रिपीटली कह देता हूँ कि कोई आप लोगों के अंदर अगर कोई भी नए लोग हैं, कोई नया दोस्त है तो उसको भी मैं ये बताता हूँ। तो दोस्तों आप dahlia के प्लांट को जब भी तैयार करेंगे तो पहले छोटे पॉट से शुरू करके स्टेप बाय स्टेप जब उन पॉट्स में इसकी जो रूट है वो बाउंस होता रहेगा, आप उसी हिसाब से इसको आप पॉट चेंज करते रहिएगा। साथ ही हर हफ्ते आप इसको मस्टर्ड केक की लिक्विड फर्टिलाइज़र पतला करके आप इसको देते रहिएगा वन इस टू टेन की रेशियो में, यानी कि दस हिस्सा पानी और एक हिस्सा मस्टर्ड केक की लिक्विड फर्टिलाइज़र देकर आप इसको देते रहिएगा। क्योंकि दोस्तों dahlia के प्लांट को नाइट्रोजन बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इसीलिए आप इसको मस्टर्ड केक की लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहिएगा। साथ ही मैंने आप लोगों को जो ड्राई मिक्स्ड फर्टिलाइज़र दिखाया था उसे भी आप देकर रखिएगा, क्योंकि दोस्तों सिर्फ हफ्ते में एक बार आप इसको फर्टिलाइज़र तो दे रहे हैं, लेकिन हफ्ते में जितने दिन आप इसको पानी भी देंगे तो वो ड्राई फर्टिलाइज़र रहने की वजह से इसको लगातार इसकी ज़रूरत के हिसाब से न्यूट्रिशन मिलता रहेगा, जिससे ये अपना वॉल्यूम बहुत ही ज़्यादा बढ़ा लेगा। क्योंकि दोस्तों आप इसकी ये जो ब्रांच है इनको देखकर भी समझ सकते हैं कि ये कितना हेल्दी ब्रांचेस है ये वाला। तो इतने मोटे ब्रांच होने की वजह से इसमें जो फूल भी आएगा वो भी बहुत ही बड़े आकार का फूल ये पकड़ने में सक्षम होगा।
साथ ही इसमें जब कलियाँ आना शुरू हो जाएगा तो इसमें थोड़ा बहुत आप पोटेशियम का इस्तेमाल भी चालू कर देंगे, जिससे आपका ये जो फूल है वो आकार में भी बड़ा होगा और साथ ही देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा और उसी के साथ इसकी जो पत्तियों की चमक है वो भी बरकरार रहेगा। क्योंकि दोस्तों आप मेरे हर एक प्लांट को पहले भी देखे होंगे कि मेरे प्लांट में सिर्फ फूल ही चमकदार नहीं है, बल्कि मैं इनकी पत्तियों का भी ख्याल रखता हूँ। मैं इस तरह से इसको फर्टिलाइज़र देता हूँ ताकि इसकी पत्तियों की चमक भी बरकरार रहेगा। और साथ ही और एक बात दोस्तों, आप एक बात को हमेशा ध्यान रखिएगा, जो प्लांट जितना साफ सुथरा और हेल्दी होगा उस प्लांट में उतना ही अच्छा और बेहतर क्वालिटी का फूल आपको मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप भी इसी तरह का अगर dahlia का फूल अपने जो garden है उसमें लेना चाहते हैं तो आप मेरे हर एक अपडेट को फॉलो कीजिएगा ताकि आपको भी अपने garden में इतना ही अच्छे क्वालिटी का फूल आपको मिले। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही तक, मिलेंगे हम फिर अगली वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिएगा दोस्तों Garden World SD के बाकी वीडियोस को। चलता हूँ दोस्तों।